Xiaomi का लॉन्च इवेंट जो कि आप सभी को पता है कि चाइनीज लैंग्वेज में था, उसमें लोगों को बहुत सारी दिक्कत आई उनके फीचर्स को समझने में। उसी के साथ इन्होंने जो HyperOS का लॉन्च इवेंट किया था उसमें बहुत ही कम फीचर को डिस्क्लोज किया, बट जो फीचर्स थे वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थे। बट उसके अलावा भी बहुत सारे फीचर्स थे जिनके बारे में इन्होंने बात नहीं की। ये सारी चीज़ों के बारे में आज के इस वीडियो में हम लोग एक्सप्लेन करने वाले हैं, वो भी हिंदी में, क्योंकि हम लोग
那我们认为，主动智能是未来操作系统的一个重要特质。
ये लैंग्वेज सुन सुन के थक गए थे उस दिन। तो मैं आपको बताने वाला हूं कि पूरे लॉन्च इवेंट में Xiaomi ने कौन-कौन सी इंपॉर्टेंट चीजें HyperOS के रिगार्डिंग हाईलाइट की। और मुझे पता है कि आप लोग इस वीडियो का काफी टाइम से वेट कर रहे थे, तो इसीलिए फटाफट वीडियो को लाइक कर दो, क्योंकि बहुत सारा मेहनत लगी है यार, इनकी लैंग्वेज सुनने में बहुत टाइम लगता है, बहुत मुश्किल है समझना। तो कुछ की पॉइंट्स के साथ यहाँ पे मैं आपके साथ ले आता हूँ HyperOS के लॉन्च इवेंट के कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स, जिसमें सबसे पहले हम लोग बात करने वाले हैं hyper connect के बारे में। तो hyper connect इनका हमेशा से ही एक मॉडल रहा है जो कि ये MIUI 14, MIUI 13 के टाइम से अचीव करना चाहते थे, बट स्टिल वो अचीव नहीं कर पाए थे। बट hyper connect में गाइस HyperOS आ रहा है, तो hyper connect इनका एक हाईलाइटेड मॉड्यूल हो गया जिसको इन्होंने लॉन्च किया अपने डिफरेंट मॉडल्स में, जहाँ पे मल्टीपल डिवाइसेस आपस में कनेक्ट होंगे, चाहे Xiaomi का फोन है, Xiaomi का टीवी है, दोनों आपस में कनेक्ट हो जाएंगे hyper connect की हेल्प से। इनकी डिफरेंट इलेक्ट्रॉनिक्स हैं वो भी आपस में कनेक्ट हो जाएंगी HyperOS की मदद से। ये सब चीज़ों को इन्होंने हाईलाइट किया। दूसरे फीचर की बात की जाए जो कि आप सभी को मैं बता दूं, वो देखने को मिला है hypermind, जो कि टेक्निकली Xiaomi का एक अपना नया यूआई है, जो कि आप सभी को पता है कि Xiaomi के पास एआई था जो कि MIAI बोलते थे हम उसे, बट वो इंडिया के लिए ग्लोबल के लिए लॉन्च नहीं किया गया था। बट इस बार इन्होंने hypermind नाम से एक नया एआई लॉन्च किया है जो कि कनेक्ट करेगा सारे इनके डिवाइसेस को, मतलब ये अपने पर्टिकुलर इकोसिस्टम क्रिएट करना चाहते हैं। और ये एआई बहुत सारे काम करने वाला है आपके HyperOS में, और HyperOS को ये भी बहुत हद तक हाईलाइट करेगा। जिसके रिगार्डिंग इन्होंने साफ साफ कह दिया है कि जो hypermind है अभी बीटा स्टेज में ही है, जिसकी टेस्टिंग की जाएगी, जिसको इंप्रूव किया जाएगा, जिसमें डेली बेसिस पे नए फीचर्स देखने को मिलेंगे। अभी बग्स है, अभी ये कुछ कमांड्स को पर्टिकुलरली नहीं ले पा रहा है, बट फिर भी ये कनेक्टिविटी में बहुत नंबर है। अगर आप लोग बात करो कि अगर आपके पास Xiaomi के हेडफोन है, Xiaomi की वॉच है और Xiaomi का मोबाइल है, लैपटॉप है, तो ये इसके इकोसिस्टम को बहुत परफेक्टली मर्ज कर देगा। आप बस बोलोगे ही कि ये फाइल सेंड कर दे इस डिवाइस में, वो कर देगा। इतना तक इसको हाईलाइट किया गया है और ये सब चीज़ें बताई गई है कि hypermind अभी तक का एक बहुत बड़ा मूव हो सकता है, बट ये भी बीटा स्टेज में है, ग्लोबल में आएगा नहीं आएगा इसके रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन इन्होंने लॉन्च इवेंट में नहीं दी, जो कि आप लोगों को पता ही होगा। उसी के साथ इन्होंने बात की Xiaomi Vela भी गाइस इनका एक सिस्टम ही है जो कि इनको आपस में कनेक्ट करता है मल्टीपल ऐप्स को। लॉन्च इवेंट में मुझे ऐसा ज़्यादा पता नहीं लगा इसके बारे में क्या है, तो मैंने गूगल में जाकर सर्च किया था, मुझे पता लगा कि ये इनके ऑपरेटिंग सिस्टम की तरह वर्क करता है डिफरेंट डिवाइसेस को कनेक्ट करने के लिए। और मैं फिर से क्लियर कर दूँ, इनके जो भी फीचर्स थे ना वो सब आपस में कनेक्ट हो रहे थे। बट अब जो नेक्स्ट फीचर आ रहा है जिसके बारे में हम लोग बात करेंगे वो है गाइज एआई। इस बार इन्होंने अपनी कुछ ऐप्स में एआई भी लॉन्च किया है, जिसमें सबसे पहले है WPS, उसके बाद है गाइस नोट्स एपीके, उसके बाद है गैलरी। और मैं क्लियर कर दूं कि इन्होंने बहुत सारे फीचर डिस्क्लोज नहीं किए हैं, मुझे नहीं पता इन्होंने ऐसा क्यों किया, बट फिर भी मैं आपको बता दूं कि जो गैलरी में एआई है उसके बारे में बात कर लेते हैं। तो अब एआई करेगा क्या कि अगर आप लोग जो फोटो क्लिक्स करते हो ना, वो उनको रिकॉग्नाइज करेगा, समझेगा कि आप किस तरह से पिक्स क्लिक करते हो, किस तरह से पोज करते हो, आपके फेशियल एक्सप्रेशंस क्या है, इनको अच्छे से रिकॉग्नाइज करेगा। और एआई कुछ इस तरह से वर्क करेगा कि नेक्स्ट टाइम ये ऑटोमेटिकली आपकी फ़ोटो जनरेट कर देगा डिफरेंट इन्वायरमेंट में। अगर आप सभी को पता होगा कि गूगल पिक्सल में ये फीचर था कि बैकग्राउंड रिमूव कर सकते थे, अपने फेस को हंसा सकते थे, रुला सकते थे, ऐसा सिस्टम ऑलरेडी आ रखा है। बट ये सिस्टम यहाँ पे HyperOS में भी आ रहा है और मुझे लगता है ये सिर्फ प्रीमियम डिवाइसेस के लिए होगा कुछ टाइम तक, क्योंकि यहाँ पे इसमें बहुत ज़्यादा बैटरी खर्च होने वाली है, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा वक्त भी लगेगा। बट ये जो फीचर है ना बहुत ज़्यादा कमाल का है, बहुत सारे पैसे बचाएगा, क्योंकि ये जो फंक्शंस है वो ऑलरेडी अवेलेबल है, बट उसके लिए आपको पैसे देने पड़ते थे। बट यहाँ पे Xiaomi हमें फ्री में ही प्रोवाइड करवाएगा, वो भी हमारी गैलरी में। अपकमिंग डेज में एडिटर के ऊपर भी इन्होंने बात की है, एडिटर को भी चेंज करेंगे, उसमें भी वो एआई इंट्रोड्यूस करेंगे, तो ऑटोमेटिकली कलर करेक्शन, ऐसी बहुत सारी चीज़ें देखने को मिलेगी हमें गैलरी सेक्शन में। उसी के साथ यहाँ भी ऑटोमेटिकली कोलाज भी क्रिएट करेगा, आपके एनवायरनमेंट क्रिएट करेगा, आपके फेशियल एक्सप्रेशन को चेंज कर देगा। इसीलिए जो गैलरी एआई है अभी तक का सबसे हाईलाइटेड पार्ट है। उसी के साथ डब्ल्यू पी एस ए आई, जहाँ पे डॉक्यूमेंट्स को अपने आप रिकॉग्नाइज कर लेगा, डिफरेंट ऑप्शंस डायरेक्ट आपके पास आ जाएंगे, फोटो बनाना है, पी एन जी बनानी है, ऐसे मॉडल्स अपने आप देखने को मिलेंगे। डब्ल्यू पी एस में ये सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी। उसी के साथ इन्होंने बाकी किसी फीचर पे बात नहीं की, इन्होंने डायरेक्ट लॉन्च किया अपने डिवाइसेस का नाम कि कौन कौन से डिवाइसेस के लिए उसी दिन रोल आउट किए गए हैं China में, जो कि आप लोग यहाँ पे चेकआउट कर ही सकते हो, जिसमें आपको देखने को मिलता है इनकी एस थ्री सीरीज वॉच की, इनकी टीवी पैड, उसी के साथ Xiaomi का जो 14 सीरीज है उसमें HyperOS देखने को मिल गया था उसी दिन। जिन भी लोगों ने परचेज किया होगा उस दिन उन सभी को देखने को मिला है China में HyperOS, जो कि वहाँ पे डिस्क्लोज कर दिया गया है। उसी के साथ फर्स्ट बैच के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन उन्होंने दे दी थी, जिसके ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ। फुल एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट भी आ चुकी है, जिसके ऊपर वीडियो आप लोगों को मिल चुकी है। उसके बाद इन्होंने कुछ नहीं किया, डायरेक्ट अपने जो वीडियो है, जो HyperOS की वीडियो है वो चला दी इन्होंने, जिसमें हमें देखने को मिलता है इनके सुपर वॉलपेपर जो कि किस तरह से काम करेंगे। पहले आपको देखने को मिलता था एक सीनरी जिसमें दिन होता था, रात होता था, वो चेंज होते थे। अब बादल आएंगे, गरजेंगे, तो उसका भी एक नया यूआई देखने को मिलेगा। उसी के साथ आपको डिफरेंट लॉक स्क्रीन देखने को मिलेंगे, जिसके कस्टमाइजेशन के बारे में बात नहीं की गई है। कंट्रोल सेंटर के बारे में बात की गई है कि अब आपको कंट्रोल सेंटर में डिफरेंट ऑप्शंस मिल जाएंगे कनेक्टिविटी के, जो कि एंड्रॉइड का ईस्टर एग है, जो कि आप सभी को पता है कि आप लोग कैसे इसे ऑन कर सकते हो, ऑफ कर सकते हो, ऑलरेडी अवेलेबल है। तो Xiaomi के जो डिफरेंट डिवाइसेस है आप लोग सिंपली कनेक्ट करोगे, जो कि आपको कंट्रोल सेंटर में दिखेंगे। कंट्रोल सेंटर का नया यूआई कैसे इंस्टॉल करना है इसके ऊपर मैं वीडियो ऑलरेडी बना चुका हूँ, इन्होंने भी इसके ऊपर ज़्यादा फोकस नहीं किया। सुपर वॉलपेपर्स, नए वॉलपेपर्स, आइकन्स इनकी तरफ से हाईलाइट रहा, जिनके बारे में इन्होंने बात तो नहीं की बट एक वीडियो चला दी तो लोग अपने आप समझ गए। बाकी मैं क्लियर कर दूं कि इसमें बहुत सारे फीचर्स थे जिनके बारे में बात नहीं की गई है। बाकी इन्होंने यही बोला कि इसकी जो परफॉर्मेंस है वो पुराने वाले यूआई से बेस्ट है, स्मूथ है, और ये सब चीज़ें मुझे पता है कि आप लोगों को ऑलरेडी पता होगा, क्योंकि ये अपने हर लॉन्च इवेंट में ये सेम चीज़ बोलते हैं कि हमारे पास जो सॉफ्टवेयर है वो हमारे पुराने वाले से बेटर है, हमारे फ़ोन में बहुत ज़्यादा स्मूथ चलेगा। और मैं क्लियर आउट कर दूं कि जिनको भी लगता था कि ये MIUI 15 ही है क्योंकि सोर्स कोड में MIUI 15 दिखता था, पर अब इन्होंने अपना जो सोर्स कोड है, जो कि आप सभी को पता है कि MIUI 15 देखने को मिलता था, उसको चेंज कर दिया है। हाल ही में एक इन्फॉर्मेशन सामने आई है कि F5 के लिए जो HyperOS है वो रेडी हो चुका है ग्लोबल के लिए। तो आपको मैं बता दूं कि उसमें जो सोर्स कोड था उसमें अब MIUI 15 देखने को नहीं मिलता है, बल्कि 0.1 देखने को मिलता है, मतलब 1.0 जो कि इसका नाम होने वाला फर्स्ट वेरिएंट का HyperOS। और अब इन्होंने अपनी सारी जो वेबसाइट्स है वहाँ पे भी अपना नाम चेंज करके HyperOS 1.0 ही कर दिया है, जो कि मुझे पता है कि ये ऑब्वियसली होना ही था, क्योंकि MIUI से ऑलरेडी इनका नाम बहुत ज़्यादा ख़राब हो चुका है, तो इनके लिए एक नई शुरुआत है। तो अब आपको एक फ्रेश यूआई देखने को मिल रहा है कुछ नए फीचर्स के साथ, और ये फीचर्स अच्छे हैं, बस ये फ़ोन हैंडल कर जाना चाहिए क्योंकि एआई बहुत पावरफुल है इनका, no doubt, but battery consumption ये किस तरह से ऑप्टिमाइज़ करेंगे ये देखने वाली बात होगी, और कौन-कौन से डिवाइसेस को ये फीचर मिलेंगे ये भी जानना बहुत ज़रूरी है, जिसकी इन्फॉर्मेशन आप सभी को मिल जाएगी हमारे चैनल पे। उसके लिए आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो। बाकी अगर आप लोगों ने फुल एलिजिबल डिवाइसेस की लिस्ट नहीं देखी है, जाके चेकआउट कर सकते हो, चैनल पे वीडियो अवेलेबल है। फर्स्ट बैच के रिगार्डिंग इन्फॉर्मेशन दे चुका हूँ, अपकमिंग डेज में फीचर्स के ऊपर और इन्फॉर्मेशन आती रहेगी, उसके लिए गाइस आप लोग चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हो और बेल आइकन पे क्लिक करके उसे ऑल पे कर सकते हो। So guys thank you for watching, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।